जो भी हमारी feeling होती है उस वक्त हमें उससे fill करना है ओके जो दो emojis दे रखिए हमें उन में से एक fill करनी है When you get a new dress, जब आपको नई dress मिलती है तब आप happy होते हैं, sad होते हैं Obviously आपको जब नए कपड़े मिलते हैं तो आप happy होते हैं तो आपको यहाँ पर happy face बनाना है When you share your things, जब आप अपने चीजे बाटते हैं, share करते हैं तो obviously अब हम happy होते हैं, तो हम यहाँ पर happy face बनाना है When you are ill, जब आप बीमार होते हैं तब obviously जब बीमार होते हैं तो आपको अच्छा feel नहीं होता, तो आपको यहाँ पर sad face बनाना है Okay, next exercise Draw lines from the house to the people who live in your home अब यह घर दे रखा है और यहाँ पर घर की members दे रखे हैं तो आपके घर में जो जो भी members रहते हैं, आपको house से लेकर उस member तक एक line बनानी है Suppose आपको यह house है, आपके house में अगर आपके grandfather रहते हैं, आपके दादा, तो आपको एक line ऐसे बनानी है आपके father रहते हैं, आपको पापा रहते हैं, आपको line ऐसे बनानी है अब हमारे नेक्स्ट एक्सराइज है ट्रेस तर नंबर्स और डॉटेड लाइन अभी आपको डॉटेड लाइन दिख रही है और यह नंबर्स ड्रॉट हुए है वन टू थी फोर फाइफ सिक्स और इनके पास डॉटेड लाइन्स है तो आपको डॉटेड लाइन्स पर आपको ट्रेस करना है आपको डॉटेड लाइन्स को मिलाना है और आपको एक्सराइज करनी है जैसे कि मैं आपको बताती हूँ ऐसे वन है तो वन को आपको आपको वन को ऐसे ट्रेस करना है आपको two को dotted lines से ऐसे मिलाना, trace करना है three को ऐसे trace करना ऐसे trace करके आपको numbers लिखना है one, two, three, four, five next exercise next question how many people live in your house आपके घर में कितने लोग रहते हैं आपके घर में suppose आपके दादा, दादी आपके पापा, मम्मी, आपके बहन, भाई रहते हैं so for example आपके घर में six लोग रहते हैं, six people रहते हैं तो आपको यहाँ पर लिखना है six people live in my house okay okay, so next page आपको इस पेज पर भी dotted lines को जॉइन करना है join the dotted lines, आपको dotted lines को मिलाना है बहुत simple है, जो भी dotted line में दे रखाया हमें सिर इंको मिलाना है like this this is B this is C there is a circle then